अस्सलाम वालेकुम। आम का मौसम चल रहा है और हम आज एक आम की रेसिपी बनाएंगे, गुड़ अम्बा। क्योंकि मराठी में आम को अम्बा कहा जाता है और उसमें गुड़ डाला जाता है, तो ये बनता है गुड़ अम्बा। तो देखते हैं इसकी रेसिपी। तो इसके लिए हमने 1 किलो कैरी ली है, जो कच्चा आम है, लगभग 1 किलो के करीब है ये। और उसका हम छिलका उतार लेंगे इस तरीके से। और छिलका उतारने के बाद हमको इसके पीसेस करना है, छोटे छोटे पीसेस कट कर लेंगे इस तरीके से। पीसेस कट करने के बाद हमने एक बोल में इसको भर दिया है। तो इसके लिए हमने एक बोल का एक मेजरमेंट के तौर पे लिया है इसको। तो ये 2 बोल भरकर ये उसके आम के पीसेस हो गए। और ये आधा किलो गुड़ है, ये गौरान वाला गुड़ है जिसमें कोई केमिकल वगैरह नहीं होता है, तो उस गुड़ को लिया है। तो चलो देखते हैं इसको अब कैसे बनाया जाता है। पहले हमने गुड़ के पीसेस करना है, यानी कि उसको क्रश करके निकाल देना है। इस तरीके से छुरी की मदद से आप कट कर ले तो पतले पतले इसके पीसेस निकल आएंगे और ये गुड़ का एक बुरादा सा तैयार हो जाएगा। उसके बाद हमने इस गुड़ को एक साइड रखते हैं और कैरियों को या कच्चे आम को एक पैन में ऐड करते हैं, कढ़ाई में ऐड करते हैं और उसमें एक बोल भर के पानी ऐड करेंगे। जिस बोल से हमने कैरी का मेजरमेंट किया था उसी बोल से हमने पानी ऐड किया है। और उसके बाद स्लो मीडियम गैस पर इसको एक 15 से 20 मिनट के लिए पकने के लिए रख देते हैं। और उसके बाद ये अच्छे से गल जाएंगे, उसको थोड़ा मैश करेंगे। उसके बाद हम गुड़ ऐड करेंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी रेसिपी बनती है ये, और ख़ास करके बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और ये एक traditional recipe है, आम के दिनों में बहुत ज़्यादा बनाई जाती है, हर घर में बनाई जाती है। तो देखो ये गुड़ मेल्ट होने के बाद इसका कलर इस तरीके का हो गया, लेकिन जो आम के पीसेस है वो अभी भी हमको नज़र आ रहे हैं, इसलिए हमको इसको थोड़ा मैश करते रहना है। पहले तो हम गुड़ को अच्छे से पकने देंगे, उसके बाद हम ऐड करेंगे तिल। 2 टेबलस्पून हमने तिल ऐड किया है, या आप वाटरमेलन सीड्स भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने सीसम सीड ऐड किया है। उसके बाद हमने ऐड करना है 1 टेबलस्पून देसी घी। घी ऑप्शनल है, लेकिन इससे इसमें शाइनिंग आ जाती है। उसके बाद ये जो पीसेस नज़र आ रहे हैं उसको मैश करने के लिए हमने एक ब्लेंडर की मदद से उसको मैश किया है। उसको पहले हम अच्छे से मैश करेंगे।
देखो अच्छा, अब ये मैश होकर इस तरीके का कलर आ चुका है। थोड़ी देर और पकने देंगे, उसके बाद हम इसको करते हैं डिश आउट। तो आप आसान सी रेसिपी है, आप घर में भी बना सकते, अपने बच्चों को दे सकते। बहुत ज़्यादा टेस्टी, मज़ेदार, बच्चे इंजॉय करके खा सकते हैं। लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। Thank you.